हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही यूज़फुल टिप्स लेके आई हूँ। छोटी छोटी टिप्स हैं, छोटे छोटे आइडिया हैं जो कि आपके काम को आसान बनाएंगे। बिल्कुल भी देर ना करते हुए चलिए बताना शुरू करते हैं। और वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। जिस तरह से हमने हॉट बोतल दिखाई जो कि हम सिकाई करते हैं, जब कमर दर्द या पैर में दर्द, हाथ में दर्द, कहीं भी दर्द होता है तो हम इस बोतल से सिकाई करते हैं। तो जिस तरह से हमने पहले दिखाया भी थोड़ी सी ये फट गई है, क्योंकि जब ये पाँच छः साल से रखी हुई है, कभी सिकाई होती है और कभी यूज नहीं होता है। जब इसका यूज नहीं होता है तो प्लास्टिक है और ये फट जाती है। तो इसे आप प्लास्टिक को प्लास्टिक से बड़ी आसानी से चिपका सकते हैं। हमने एक बोतल ली इस तरह से और उसको गर्म किया। गर्म करने के बाद उसका लिक्विड इस तरह से डाला तो ये आसानी से चिपक जाता है। क्योंकि जब भी आपके घर में प्लास्टिक की कोई चीज़ टूटती है तो आप किसी पुराने प्लास्टिक को इस तरह से करके गर्म करके जब उसको उसके ऊपर डालते हैं तो उस लिक्विड की हेल्प से वो बड़ी आसानी से चिपक जाती है। इस तरह से हमने एक दो बार और भी वीडियो शेयर किया है जो कि मग चिपकाया था और चाकू को भी हमने चिपका कर शेयर किया था, जो कि काफ़ी यूज़फुल है। हमने गैस को ऑन करके इस तरह से धीमी आंच पे इस तरह से सेक दिया और बोतल को बंद करके रख दिया। ये देखिए, काफ़ी यूज़फुल टिप है, ज़रूर ट्राई करना। अगले टिप की बात करती हूँ, जैसे कि हमारे घर में कोलगेट मंजन, जो भी मंजन आप करते हैं, कोई भी मंजन हो, दांत को क्लीन करता ही है, तो उसको जब ख़त्म होता है तो उसको फेंक देते हैं। तो उसको हम ना फेंक करके इसके बहुत सारे यूज होते हैं। जैसे कि इस तरह से मैं इसको छोटे छोटे पीस को काटूंगी और इस तरह से देखिए, ये देखिए, ये इतना मजबूत होता है कि इसे आप कहीं भी अगर कुछ टांगना चाहते हैं, कुछ हैंग करना चाहते हैं तो ये देखिए इस तरह से हमने फैला दिया। देखिए रिबन की तरह बहुत ही अच्छे से हैंगिंग का भी ये काम करता है। कुछ इस पे आप टांगना चाहते हैं, इसे कील में लगा दीजिए और कोई चीज़ें हैं टांगने की, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, इस पे लटका दीजिए, कभी भी टूटेगा ही नहीं। तो हमने इस तरह से इसको क्लीनिंग के लिए लिया है। बोतल हमारी गंदी थी, बोतल में हमने डाल दिया है, जो कि ये प्लास्टिक का होता है, काफ़ी हार्ड होता है और इसमें इतना सारा मंजन लगा होता है, तो मंजन जो होता है काफ़ी अच्छे से क्लीनिंग का काम करता है। ये ऊपर का भाग है जिसको हमने कट किया और काटने के बाद इस तरह से देखिए थोड़ा सा काट के और इसे लोहे के चाकू या किसी भी प्रकार का चाकू हो, कुछ छिलनी हो, इस तरह से आप जब घिस देते हैं तो ये काफ़ी अच्छे से क्लीन कर देता है। ये देखिए इस तरह से मैंने घिसा, लेकिन इसको धुला नहीं, हमने ऐसे ही दिखा दिया साफ़ करके। देखिए जो भी इसके दाग धब्बे थे काफ़ी अच्छे से छूट गए हैं। ये देखिए अब हम इसमें तो डालेंगे आधा गिलास के करीब पानी और इसको इस तरह से हम थोड़ा सा आ, हिलाकर इस तरह से सेक कर देने से पानी पूरा मिक्स हो जाता है और मंजन की जो पूरी झाग होती है वो बोतल में देखिए किस तरह से फैल गई है। अब हम इसको सेक करने के बाद इसे निकाल देंगे, मंजन को बाहर कर देंगे और इसके जो छोटे छोटे पीसेस हैं, टुकड़े हैं, इनको भी हम बाहर निकाल देंगे। अब हम इसे बाहर की तरफ भी धुल देंगे और इसको इस तरह से करने के बाद हम इसे पानी से साफ़ कर देंगे। पानी से साफ़ करने के बाद बोतल आपकी बिल्कुल अच्छे से चमक जाती है, बिल्कुल क्लीन हो जाती है। अंदर की गंदगी, बाहर की गंदगी पूरी साफ़ हो जाती है। ये मंजन के जो टुकड़े हैं इनको हम बाहर कर देंगे और इस तरह से आप अपने हाथों को भी क्लीन कर सकते हैं, क्योंकि मंजन है बहुत ही अच्छे से क्लीनिंग का काम करता है। इसे आप टाइल्स पे भी साफ़ कर सकते हैं, इसे आप फर्श पे साफ़ कर सकते हैं। ये मेरा किचन का स्लैब है ऊपर जो काफ़ी गंदा होता है, इस पर भी हमने थोड़ा सा डाल करके एक पुराने कपड़े से हमने पोंछ दिया। देखिए किस तरह से पूरी गंदगी बाहर आ जाती है। चाकू को हमने मांजा नहीं, ऐसे ही दिखा दिया, बहुत अच्छे से क्लीन हो गया। अगली टिप की बात करती हूँ, ये है रबड़, जो कि रखे रखे जब हम ज़्यादा दिन तक रखते हैं तो ये चिपकने लगता है। इसको चिपकने के लिए हम थोड़ा सा टेलकम पाउडर लेंगे और पाउडर को इस तरह से डालकर इस तरह से मिक्स करके इसे रख दीजिए। आपका जो रिबर रबर होगा, रिबर रबर बैंड, कुछ भी प्लास्टिक का जो भी चीज़ है, ये इस तरह से चिपकेगा नहीं आपस में। मैं इस तरह से दिया में करके इसको रख देती हूँ। अगले टिप की बात करती हूँ, ये स्पैचुला है और ये है जो कि तेल हमारा जला हुआ तेल बचता है, उसको इस तरह से मैं रख देती हूँ। अब इस जले हुए तेल को मैं बार बार यूज़ करने से अच्छा है इसको हम लकड़ी के स्पैचुला में लगा कर रख दें, लकड़ी के बेलन में लगा के रख दें, लकड़ी के दरवाजे हों, खिड़की हों, उसमें आप लगा दीजिए, क्योंकि इससे मजबूती आती है। बारिश के दिनों में जो होता है काफ़ी मजबूत हो जाता है, शाइनिंग आती है। तो आप जले हुए तेल को कभी भी फेंके नहीं। अगले टिप की बात करती हूँ, ये है बेसन, जो कि हमने इसको अप्रैल से रखा हुआ है। इस, इसमें एक सूखा चम्मच पड़ा है, सूखे चम्मच से ही बेसन निकालती हूँ तो हमारा बेसन काफ़ी दिनों तक ख़राब नहीं होता है। उसके अलावा हमने ये दालचीनी की लकड़ी है जो कि इतनी बड़ी हमने डाल दी थी। बेसन पूरा भरा हुआ था, उस हिसाब से हमने लकड़ी को भी डाल दिया था। तो ये बेसन काफ़ी दिनों तक देखिए बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ है। म्यूसली के डिब्बे में हमने इस तरह से दबा कर टाइट करके बंद करके रख दिया है और जब भी ज़रूरत होती है यूज़ करती हूँ तो बिल्कुल भी इस तरह से बेसन को रखेंगे, बारिश के मौसम में ख़राब नहीं होगा। अब हम बात कर लेते हैं आम के पापड़ की। अगले टिप की बात करती हूँ। इसे हमने धूप में आम पापड़ को सुखाया और इसे छोटे छोटे टुकड़े में ऐसे ही हमने तोड़ करके, हाथों से तोड़ करके रख दिया था। इसे आप इस तरह से प्लास्टिक के डिब्बे में, एयर टाइट डिब्बे में आप भर कर बाहर ही रखिए, आपका ये आम पापड़ बहुत दिनों तक ख़राब नहीं होगा। जब आपको थोड़ा सा हो तो एक महीने में, डेढ़ महीने में, दो महीने में थोड़ा सा धूप लगा दीजिए। दो तीन घंटे की धूप काफ़ी है, ये आम पापड़ बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। तो इसको सिर्फ रखने के लिए एयर टाइट कंटेनर में, जैसे कि प्लास्टिक के डिब्बे में भर कर रखते हैं तो आपका आम पापड़ बहुत दिनों तक स्टोर रहता है। इसको स्टील के बर्तन में या और किसी बर्तन में नहीं रखें, सिर्फ प्लास्टिक के बर्तन में इस तरह से रखेंगे तो इस तरह से बहुत ही अच्छे से ये सुरक्षित रहता है।
अगला आइडिया केक बनाने का, जो कि हमारे पास कोई सामान नहीं था, बच्चों ने बोला केक बनाते हैं, तो हमने एक कप दही डाल दिया, आधा कप बटर डाल दिया उसमें और पाउडर शुगर डाल दिया, डेढ़ सौ, डेढ़ कप मतलब कि छोटे कप से। उसके बाद ये देखिए छोटा वाला कप जो होता है उसे डेढ़ कप हमने डाला है और उसके बाद हमने डाल दिया मैदा, जो कि हमने पहले से ही छान कर रखा था। फिर हमने थोड़ी सी डार्क चॉकलेट थी उसको दूध में मेल्ट किया और इसमें डाल दिया। इस तरह से हमने अच्छे से फेंट दिया। फेंटने के बाद देखिए इस तरह से थोड़ा सा हमने दूध डाला, जो मेल्टेड मेल्टेड चॉकलेट थी उसको। अब हमने बाद में बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा, छोटी चम्मच से बेकिंग सोडा और बड़ी चम्मच से बेकिंग पाउडर इस तरह से डालकर अच्छे से फेंट दिया। ज़रूरत के अनुसार दूध और उसके बाद हमने थोड़ा वनीला एसेंस डालकर इसे अच्छे से फेंट दिया। तो बच्चों का केक खाने का मन था, इस तरह से हमने मैदा डस्ट किया ऑयल लगा करके और इसे जो भी हमने बैटर तैयार किया उसको इसमें डाल दिया। थोड़ा टैप किया और कुकर को चढ़ाया, उसमें प्लेट डाला और उसमें इस तरह से हमने टिफ़िन को अंदर किया, कुकर को बंद किया और उसकी सीटी को निकाल दिया और इसके बाद हमने इसे 40 मिनट के लिए छोड़ दिया। 40 मिनट में अगर नहीं पकता है तो पाँच मिनट के लिए और छोड़ दिए दीजिए। देखिए 40 मिनट बाद जब हमने खोला तो केक को चेक किया तो बिल्कुल अच्छे से पक गया है। इसे हमने निकाला और इस तरह से निकाल लिया, पलट दिया। बहुत ही आसानी से बिना किसी सामान के घर में केक बन गया, बच्चे भी खुश हो गए और झटपट से इस तरह से केक आप बना सकते हैं, काफ़ी अच्छा लगता है। अगली टिप की बात करती हूँ, जैसे कि हमने आलू लिया है, दो तीन आलू, इसको छोटे छोटे टुकड़े में काट करके धो के इसमें पानी डालकर हमने चढ़ा दिया है और उसे उधर आलू उबल रही है, इधर हमने चुकंदर लिया है एक बड़ा साइज़ का और उसे छिलका हटा दिया, इसको धुल दिया। धुलने के बाद इसे हमने कद्दूकस किया। कद्दूकस करके इसे हम इस तरह से रख लेते हैं और फिर मिक्सी जार लेंगे छोटा वाला और उसमें डाल करके एक छोटी चम्मच जो कि हम खाना खाते हैं उसे डालकर पेस्ट तैयार किया। उसके बाद हमने डाला अजवाइन और नमक। इसके डालने के मिक्स करने के बाद हमने आटा डाला, जिससे इसमें पानी नहीं डालना है। इस तरह से हमने डो बनाकर तैयार कर लिया। डो को हमने साइड में रख दिया। आलू को सारा छिलका हटा करके इस तरह से मैश कर लिया हमने। इसमें लहसुन, जीरा, हींग, चाट मसाला, नमक, मिर्ची, धनिया, इस तरह से हमने चीज़ें ऐड की और सारी चीज़ों को मिला करके हमने इसे मिक्स कर लिया। अब इसमें ये आइडिया है कि आपके बच्चे चुकंदर खाना नहीं पसंद करते हैं तो आप इस तरह से बच्चों को चुकंदर मतलब यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि हमने आलू झटपट से उबाल कर इस तरह से तैयार किया और इस तरह से चुकंदर के आटे में भरकर हमने आलू के पराठे जो तैयार किए बच्चों को बेहद पसंद आए। तो अगर आपके बच्चे भी चुकंदर नहीं खाते हैं, नहीं पसंद करते हैं, क्योंकि चुकंदर खाना हमारे हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है, तो इस तरह से आप पराठे बनाकर खिला सकते हैं। हफ्ते में दो बार आप पराठे खिलाते हैं तो जो इसकी चुकंदर की कमी होती है वो बड़ी आसानी से पूरी हो जाती है, क्योंकि दो तीन पराठे बच्चे खा लेंगे तो काफ़ी अच्छा होगा। इस तरह से जो भी चीज़ें बच्चों को नहीं पसंद है हम उनको अलग तरीके से बना करके बच्चों के मनपसंद, उनको वही चीज़ बच्चों के मनपसंद की हो जाती है।
जो कि ये जो हमने बनाया था पराठे चुकंदर के, ये बच्चों को बेहद पसंद आया। बच्चे बोले इसे बार बार बनाना चाहिए। तो इस तरह से आप भी जब आपके घर में चुकंदर कोई नहीं पसंद करता है तो आप इस तरह से चुकंदर को किसी न किसी चीज़ में किसी न किसी तरह से आप इसे बनाकर खिला सकते हैं। इसमें तेल भी नहीं लगा है और बिना ऑयल के बहुत कम हल्का सा हमने तेल लगाकर पराठे बनाकर तैयार किए हैं। तो आप भी इस तरह से हेल्दी रेसिपी बनाकर तैयार कर सकते हैं मिनटों में और चुकंदर बच्चों को खिला सकते हैं। चुकंदर के जूस भी बच्चे पीना पसंद नहीं करते हैं, चुकंदर को खाना भी नहीं पसंद करते हैं, लेकिन जब आप इस तरह से पराठे बनाकर बच्चे को देते हैं तो बच्चे बेहद पसंद करते हैं। अगले आइडिया हमारा ये है कि हमने एक कटोरी आटा लिया, एक कटोरी नमक लिया, आधी कटोरी बेकिंग सोडा लिया, तीन चीज़ें हो गई। उसके बाद हमने लिया सिट्रिक एसिड, ये देखिए आधी कटोरी, एक ही कटोरी का नाप लेना है। उसके बाद हमने लिया सर्फ, एक कटोरी भर के जितना आटा लिया उससे थोड़ा सा कम। फिर हमने लिया पिंक कलर और इस तरह से हमने मिक्सी जार में डाला और इसमें डाला एक चम्मच वाइट विनेगर। अब ये जो Magical पाउडर बनकर तैयार होगा, इससे आप बर्तन साफ़ कर सकते हैं, इससे आप टाइल्स को साफ़ कर सकते हैं। बर्तन किसी भी प्रकार का हो, स्टील का हो, पीतल का हो, तांबे का हो या जस्ते का हो। उसके बाद आप इसे टॉयलेट में भी क्लीन कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा Magical पाउडर है, इसे आप बनाकर स्टोर कीजिए और कहीं भी आप इससे सफाई कर सकते हैं। काफ़ी यूज़फुल है, इसे ज़रूर Try करना। अगली आइडिया हमारी ये है जो कि हमने लिया है बीज। हमारे जो सेहत के लिए काफ़ी अच्छा होता है, बहुत सारे प्रकार के बीज हैं। इसमें है पंपकिन सीड्स है, जैसे कि कद्दू का बीज, अलसी, तिल, काला तिल, सफ़ेद तिल और खरबूजे का बीज। ये बीज जो होते हैं हमारे सेहत के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। तो आप इसे भिगो कर भी खा सकते हैं, शाम को भिगोइए, सुबह खाइए, उसका पानी या फेंक दीजिए, चबा चबा कर खा कर पानी भी पी सकते हैं। और इस तरह से रोस्ट करके आप रख सकते हैं, जो कि एयर टाइट डिब्बे में आप इसे महीनों तक खा सकते हैं। इसको आप पाउडर बनाकर इसे पाउडर फॉर्म में भी ले सकते हैं, जैसे जूस ले रहे हैं, स्मूदी ले रहे हैं या सलाद ले रहे हैं, किसी भी चीज़ में डाल कर इसे आप ले सकते हैं। ये आपकी हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा है, इसे आप ज़रूर Try करें। मिक्स बीज को आप ज़रूर खाएं सुबह सुबह एक चम्मच बासी मुँह, काफ़ी अच्छा होगा। बहुत सारी हेल्थ के लिए आपके बहुत ही यूज़फुल है, तो इसे आप ज़रूर Try करना। और Cook Veg with Manju में बस आज के लिए इतना ही। मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगे तो फैमिली दोस्तों में शेयर करना ना भूलें।